हरे कृष्ण, आज की कहानी में आपका स्वागत है। दो मित्र सेल्वा और शिव मंदिर के दरवाजे पर बैठे इंतज़ार कर रहे थे कि बाहर बारिश थम जाए। रात का समय था। एक अन्य व्यक्ति रमेश भी वहाँ आया और पूछा, क्या मैं रात यहाँ गुजार सकता हूँ? तो दोनों ने हाँ कर दी, ये सोचकर कि उनको भी तो यहीं रात गुजारनी पड़ेगी। थोड़ी देर में रमेश को भूख लगी। उसने कहा, क्या तुम्हारे पास कुछ खाने को है? शिव कहता, मेरे पास पाँच रोटियाँ हैं। और सेल्वा ने कहा कि उसके पास तीन रोटियाँ हैं। रमेश ने कहा, ठीक है, हम इनको बराबर बांट लेते हैं। हर एक रोटी के तीन टुकड़े करते हैं, जिससे हमारे पास चौबीस टुकड़े हो जाएँगे और हम बराबर बांट लेंगे। उन्होंने ऐसा ही किया। सुबह हुई, बारिश रुक गई। रमेश ने धन्यवाद किया और उन दोनों को आठ सोने के सिक्के दे दिए। सेल्वा और शिव में आपस में बराबर बांटने पर बहस हो गई। शिव बोला, उसने पाँच रोटियाँ दी, इसलिए उसको पाँच सिक्के मिलने चाहिए। परंतु सेल्वा इस पर राज़ी नहीं हुआ। बहस बढ़ने पर मसला राजा के यहाँ पहुँचा। राजा ने सोचा और बोला कि अगली सुबह फैसला सुनाएगा। रात को राजा के सपने में भगवान आए और राजा को फैसला सुनाया। सुबह राजा ने दोनों को बुलाया और शिव को पाँच सिक्के दिए और सेल्वा को तीन, क्योंकि सेल्वा ने तीन रोटियों के नौ टुकड़े किए थे और उसमें से आठ उसने खा लिए और शिव ने पंद्रह टुकड़े किए थे जिसमें से उसने सिर्फ आठ खाए, इसलिए शिव को ज़्यादा दिया। भगवान का न्याय धर्म खाते के हिसाब से होता है। जो भी मनुष्य के कर्म हैं उसी हिसाब से उसको फल मिलता है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।